राम राम सारे जणिया ने, तम न बेराए है कि पीजीटी की भर्ती आली है और एचपीएससी ने जो पीजीटी की भर्ती काटी है इसमें सबसे पहला थारा ऑब्जेक्टिव पेपर होगा स्क्रीनिंग, उसके बाद में थारा सब्जेक्टिव पेपर होगा सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट, फिर थारा इंटरव्यू होगा। यो पीजीटी वाला जो मामला है तो थारा समझ में आ गया सारे जने के। पर अब एक बार यह बात भी सुन लो, टीजीटी की भर्ती आने लाग रही है। हाँ, विश्वास ना होगा गणखरिया कहते उन न्यू लागेगा अक ईब ते रिजल्ट आया है टीजीटी का, मास्टर जी इतनी जल्दी क्यों कर टीजीटी की नहीं भर्ती आ जाएंगी। देखो अगस्त है, फिर सितंबर है और फिर अक्टूबर है। सरकार ता ये तीन महीने बहुत खास हैं। जितनी भी जो भी रिजल्ट रुक रहे हैं, जितनी भी जो भी भर्ती रुक रही है, जो भी काम रुक रहे हैं और सरकार जो भी करना चाहे है वे सारे काम अगस्त में हो जाएंगे। सितंबर में आचार संहिता लागनी है, सबने बेरा है, और अक्टूबर में थारे कई सारे पेपर भी हो जाएंगे, अक्टूबर में इलेक्शन भी हो जाएंगे। सरकार ने चाहे है आचार संहिता लागण ते पहला नई भर्ती काट दिया और जिस दिन इलेक्शन होने हैं उससे पहला एक आध पेपर भी ले लिया। दो बातें अलग बातें होती हैं, ध्यान से सुनो। अब पहली बात, आचार संहिता लागू होने से पहले सरकार कोई भी नई भर्ती दे सकती है, कोई उसे नहीं रोक सकता, ये पहली बात है। दूसरी बात, जब सरकार को कोई भी एग्जाम लेना होता है तो वह आचार संहिता लागू होने के बाद भी लिया जा सकता है। कोई नया एडवर्टीजमेंट नहीं आ सकता आचार संहिता लागू होने के बाद। तो सितंबर में भले लग जाए आचार संहिता, भर्ती उससे पहले आ गई है तो आपका एग्जाम हो सकता है, इंटरव्यू भी हो सकता है, सारे काम हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम लोगों को टीजीटी में 8000 से ज्यादा पदों पर नई भर्ती देखने को मिलेगी। वित्त विभाग की ओर से इसको मंजूरी मिल गई है। देखो, जब कभी कोई भी नई भर्ती आती है ना, उसका पूरा एक खाका तैयार होता है और जो सरकार का वित्त विभाग होता है उसकी ओर से भी मंजूरी लेनी होती है कोई भी नई भर्ती जब आती है। अभी हाल ही में नई भर्ती हुई थी, उनका सबका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ज्वाइनिंग, ये सब प्रोसेस आप सबने देखा चल रही है। और नई भर्ती जो होगी वो 8000 से ज़्यादा पदों पर होनी है। 8000 से ज़्यादा पदों पर वित्त विभाग ने भर्ती करने की अपनी ओर से तो मंजूरी दे दी है। अब देखते हैं कि इस पर किस दिन कब किस तरह से नोटिफिकेशन देखने को मिलता है और किन साथियों को अप्लाई करने का मौका मिलेगा। इंतजार करते हैं, थोड़ा सा और इंतजार, और देखेंगे आप लोग रुके हुए सभी नोटिफिकेशन जल्द आपके सामने होंगे। हाँ, टेलीग्राम पर ज्वाइन जरूर करें, AJAYSINGHKHARB आप सर्च करेंगे, मैं आपको मिल जाऊंगा।